नमस्कार, मैं हूं Yogesh Rana. आजकल Uttarakhand में नौकरी बेचने वालों में बड़ी घबराहट है, बड़ी हड़कंप मचा हुआ है। मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी ने जांच को दो हज़ार पंद्रह तक पहुंचा दिया है। उन्होंने दो हज़ार पंद्रह में हुई दरोगा भर्ती के लिए भी जांच के आदेश जारी कर दिए हैं। कई लोगों का तो कहना है कि अगर जांच का दायरा इसी तरीके से बढ़ता रहा तो मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी के नाम एक कमाल का रिकॉर्ड बन जाएगा, और वो होगा Uttarakhand में नौकरी बेचने वालों को जेल तक पहुंचाने का रिकॉर्ड। अब यह जांच किस साल तक पहुंचेगी इस बारे में तो अभी कुछ कहा नहीं जा सकता है, क्योंकि बात विधानसभा में हुई भर्ती की जांच तक जा पहुंची है। इसको लेकर पुष्कर सिंह धामी ने बहुत ही साफ-साफ संकेत दे दिए हैं। उन्होंने इस संबंध में कहा है कि विधानसभा एक संवैधानिक संस्था है, इस लिहाज से वो विधानसभा अध्यक्ष से इस मामले में बात करेंगे। सरकार इसको लेकर होने वाली जांच में पूरा सहयोग करेगी। Premchand Agarwal का भी इस पर बयान आया है, इस पर भी बात करेंगे, लेकिन इन सबसे पहले कुछ आंकड़ों पर गौर कर लेते हैं। साल दो हज़ार पंद्रह में पुलिस एसआई भर्ती, इसमें तीन सौ उनतालीस दरोगों की भर्ती हुई। साल दो हज़ार उन्नीस में एक हज़ार दो सौ अठारह पदों पर वन आरक्षियों की भर्ती, साल दो हज़ार इक्कीस में नौ सौ सोलह पदों पर वीडियो की भर्ती, साल दो हज़ार इक्कीस में तैंतीस पदों पर सचिवालय रक्षक की भर्ती, इसके साथ ही दो हज़ार पंद्रह में एक और अन्य भर्ती। इसी के साथ विधानसभा में भर्तियों की जो मामला है उस पर जांच की आंच Govind Singh Kunjwal और Premchand Agarwal के दौर में की गई भर्तियों पर खड़े होते सवाल और उन पर आ रही जांच की बात, और ये कोई पहली बार सवाल नहीं उठ रहे हैं, इससे पहले भी कई बार इन पर सवाल उठते रहे हैं, मीडिया में खबरें आती रही है, लेकिन परिणाम कुछ नहीं हुआ। अब एक बात पर गंभीरता से गौर करने की जरूरत है। Uttarakhand अधीनस्थ सेवा चयन आयोग यानी यूके एसएसएससी का गठन दो हज़ार चौदह में हुआ था। गठन के बाद से अब तक आयोग तकरीबन अट्ठासी परीक्षाएं आयोजित करवा चुका है। इनमें से पांच में तो सीधे सीधे गड़बड़ियों की बात आई हुई है, कई बार जांच की बात उठी है, बात पुलिस तक पहुंची है, जांच हुई भी है, लेकिन कोई परिणाम नहीं आया। मामले को हमेशा ही दबा दिया गया, हमेशा ही अधूरा छोड़ दिया गया। मैं पांच परीक्षाओं की केवल बात इसलिए कह रहा हूं क्योंकि इन पर बार-बार बात होती रही है और इनकी पुलिस में शिकायत की गई है। लेकिन जरा आप सोचिए, आप गौर कीजिए, जिस आरएमएस टेक्नो सॉल्यूशंस कंपनी के मालिक राजेश चौहान को नौकरियों को बेचने का मास्टरमाइंड बताया जा रहा है, वो और उसकी कंपनी दो हज़ार सोलह से Uttarakhand में काम कर रही थी और करीब पचास भर्तियों में शामिल रही है। इसीलिए यह तो बहुत ही साफ-साफ तौर पर कहा जा सकता है, देखा जा सकता है कि कोई पांच या फिर कुछ सीमित भर्तियों तक की बात नहीं लग रही है। बहुत सी भर्ती होंगी जिनको संदिग्ध भाव से, संदिग्ध नजर से देखा जाना चाहिए। और Uttarakhand में रोजगार एक गंभीर से भी गंभीरतम समस्याओं में से एक है, इसी कारण पलायन होता आ रहा है। इसीलिए Uttarakhand में नौकरी बेचने वालों के खिलाफ Pushkar Singh Dhami ने जो महाअभियान चलाया हुआ है उसको रुकना तो नहीं चाहिए। यह Uttarakhand के हर नागरिक और युवा के मन की बात है कि यह अभियान रुकना नहीं चाहिए। वैसे आज Pushkar Singh Dhami ने एक बयान दिया है, उनका एक बयान आया है। उन्होंने कहा है कि यूके एसएसएससी पेपर लीक प्रकरण या अन्य भर्तियों में गड़बड़ी को लेकर स्वतंत्र रूप से पारदर्शिता के साथ काम किया जा रहा है, जांच की जा रही है। सरकार भ्रष्टाचारियों पर कठोर कार्रवाई करते हुए ऐसी नजीर पेश करेगी जिससे आने वाले समय में युवाओं के भविष्य से खिलवाड़ ना किया जा सके। और जैसा कि मैंने बताया, उन्होंने विधानसभा में हुई भर्ती पर उठ रहे सवालों पर भी जवाब दिया है। उन्होंने साफ-साफ कहा है कि विधानसभा में हुई भर्तियों को लेकर भी माननीय विधानसभा अध्यक्ष जी से अनुरोध करूंगा कि किसी भी समय या किसी भी कार्यकाल में यदि भर्ती प्रक्रिया में विसंगतियां पाई जाती है तो उन पर विधि सम्मत कार्रवाई की जाए। हमारे लिए युवाओं का सुरक्षित भविष्य सर्वोपरि है, यह उन्होंने कहा है। विधानसभा में यह भर्तियां Govind Singh Kunjwal के कार्यकाल में एक सौ अट्ठावन और Premchand Agarwal के कार्यकाल में तिहत्तर लोगों की भर्ती हुई है, जिन पर सवाल उठ रहे हैं। वैसे तो इस पर Premchand Agarwal का बयान भी आया है, जैसे मैंने कहा है, और वो खूब चर्चा में भी है और उस पर खूब सवाल भी उठ रहे हैं। लेकिन सबसे बड़ा सवाल तो यह है कि Hakam Singh, केंद्रपाल जैसे लोग पिछले ग्यारह सालों से नौकरियों को बेचने के काम में लगे हुए थे। और ये जो कंपनी है जिसकी बात की जा रही है, आरएमएस टेक्नो सॉल्यूशंस कंपनी, यह कंपनी दो हज़ार सोलह से Uttarakhand में काम कर रही थी और वो पचास भर्तियों में शामिल रही है और एक के बाद एक होने वाली भर्ती प्रक्रिया में गड़बड़ी करती रही है। और ऐसा भी नहीं है कि उस समय के या उन परीक्षाओं के दौर में जब ये परीक्षाएं हो रही थी उस समय पर सवाल ना उठते रहे हो, सवाल हमेशा उठते रहे हैं, लेकिन किसी भी सरकार और किसी भी सरकार के मुख्यमंत्री ने इस पर ध्यान नहीं दिया है। बल्कि मैं तो ये कहूंगा कि इन मामलों को दबाने का काम किया गया है। इसी कारण आज तक नौकरियों का सौदा करने वाले कभी भी किसी कार्रवाई की चपेट में नहीं आए। आज हरीश रावत और त्रिवेंद्र सिंह रावत कई सारी बातें कर रहे, लेकिन जब वो गद्दी पर बैठे हुए थे तो उस समय एक्शन क्यों नहीं लिया गया, यह एक बड़ा सवाल है। इसीलिए यह तो मानना ही पड़ेगा कि Pushkar Singh Dhami ने प्रदेश के युवाओं के लिए एक बड़ा काम शुरू किया है। जिन भर्तियों की जांच हो रही है उन भर्तियों की जांच में गड़बड़ियों में दोषी पाए जाने वालों को, गड़बड़ियों के आरोपियों को जेल तक पहुंचाने का काम, जिसमें अभी तक गिरफ्तारियां बहुत सारी हो चुकी है। केवल इन भर्तियों में ही लाखों की संख्या में युवाओं ने हिस्सा लिया था, लेकिन उनके हिस्से की नौकरियों को किसी अन्य को बेचा गया। यह एक चिंता की बात है जिस पर काम मौजूदा सरकार ने शुरू किया है और इस काम को अंजाम तक पहुंचना चाहिए। हालांकि कई लोगों का कहना है कि इन मामलों में कई सारी बड़ी मछलियां हो सकती है। इन मामलों से, इस पूरे के पूरे गिरोह से कई बड़ी मछलियां जुड़ी हो सकती है और कई लोग सवाल उठा रहे हैं कि क्या पुलिस उन तक पहुंच पाएगी, क्या पुलिस के हाथ उन तक पहुंच पाएंगे। इसके जवाब में मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी ने कहा है कि किसी को भी छोड़ा नहीं जाएगा। उनकी बातों पर भरोसा किया जाना चाहिए, क्योंकि आज तक जितने भी मामलों में शिकायतें हुई है उनकी जांच ही पूरी नहीं हुई है और जांच सही तरीके से शुरू ही नहीं हुई है। आप केवल दो ही मामलों को देख लीजिए, इसी से पूरे मामले को समझा जा सकता है। जिस 2015 और 2016 में हुई बीपीडीओ और बीडीओ भर्ती की जांच के आदेश जारी किए गए हैं, उसको लेकर विजिलेंस ने 2020 के जनवरी माह में मुकदमा दर्ज किया था और ढाई साल बीतने के बाद भी आज तक इसकी जांच पूरी नहीं हुई है। और अब पुष्कर सिंह धामी ने इस मामले की भी जांच के आदेश जारी कर दिए हैं, नए सिरे से जांच शुरू करने की बात हुई है। इसी तरह से 2015-16 की पुलिस भर्ती से जुड़ा हुआ मामला भी है, दरोगा भर्ती जिसको कहा जा रहा है, दरोगा भर्ती से जो जुड़ा हुआ मामला है, इसकी जांच भी विजिलेंस या किसी अन्य एजेंसी से तुरंत किए जाने के आदेश जारी कर दिए गए हैं। इस तरह से साफ सी बात है कि इन मामलों को अभी तक दबा कर रखा गया और Uttarakhand के युवाओं के साथ खिलवाड़ किया गया, अन्याय किया गया। हो सकता है और भी बहुत से मामले इसी तरीके से दबा कर रखे गए हो, क्योंकि Uttarakhand में बीच बीच में भर्तियां होती रही और उन पर सवाल खड़े होते रहे। और आपको ध्यान देना चाहिए कि आयोग से पेपर चोरी होते रहे, गायब होते रहे और विभाग को पता भी नहीं चला। ऐसा कैसे हो सकता है? और सालों तक एक ही गिरोह नौकरी बेचने के धंधे में लगा रहा, एक ही गिरोह के लोग नौकरियों को बेचने के धंधे में लगे रहे और किसी को कुछ पता ही नहीं चला। ऐसे कैसे हो सकता है? इसीलिए यह मामला भाजपा और कांग्रेस के शासनकाल का नहीं है, किसी दायरे में सिमटा हुआ नहीं है। यह मामला भ्रष्टाचार और नौकरियों को बेचने के धंधे से जुड़े लोगों का है। इसमें जो भी शामिल हो, वो नेता भी हो सकता है, सरकारी अधिकारी भी हो सकता है, कर्मचारी भी हो सकता है, जो भी है सभी को सजा तक पहुंचना ही चाहिए। और मौजूदा सरकार अभी तो इस काम में लगी हुई दिख रही है। इसीलिए माना जाना चाहिए कि अभी और भी बहुत से लोग और नाम सामने आने वाले हैं, इसीलिए इंतजार करना चाहिए किस किस के चेहरे से नकाब हटता है। नमस्कार, आप बने रहे मेरे साथ।